हमें problem क्यों था उसका root cause क्या है सबसे पहला तो एक समझना है कि हमारा human body बना है कैसे बुद्ध क्या है कि कोई भी चीज बनती है तो बनी कैसे सबसे पहला तो वह देखना पड़ेगा हमें एक invisible dot से पैदा होते और वह invisible dot जो है वह five elements से बनता है वो five elements का है हवा पानी खुराग संड्रेज और फिप्ट एलिमेंट इस अमारे जो अर्थ है वो खुद एक huge magnet है उसमें से नौर्थ पोल और साथ पोल magnetic frequency leads होती है पुर्थवी के पेट के अंदर 5000 किलोमेटर अंदर आउटर कोर करके एक एरिया है और वहीं से नौर्थ पोल सौथ पोल magnetic frequency निनमान होती है हमारे surrounding सब जगह बो magnetic frequency मोजूद है लिकिन उस magnetic frequency को आप आखों से कभी देखनी सकते जैसे oxygen को आप देखनी सकते वैसे है magnetic frequency को कभी देखनी सकते लिकिन आपके surrounding में वो अस्तितुवम है अगर इसके बारे में और ज्यादा details में आपको जानकारी चाहिए तो आप Google पे डालो Advanced Krillian Aura Photography Advanced Krillian Aura Photography डालोगे तो आपके surrounding में सब जगे पे magnetic frequency है लिकिन आज हो हमें कम मातरामी इसले ही मिल रही है क्योंकि आज आपके 3 feet में लोहा है कोई भी चीज देखो 3 feet में लोहा है यह छत लोहे का है यह फ्लोरिंग लोहे की है गाड़ी बाई कार ट्रेन तमाम करोड़े टन का लोहा हमारे आजू बाजू में है जो 1500 साल पहले था ही नहीं ना के बराबर था है या था ही नहीं ऐसा भी मान के चलो तब यह 5 elements से यह हमारा जो body बनाए यानि body blood cell से बनी है अपनी मतब अपना जो blood cell से 5 elements से बना है और blood cell से पूरी body बनी है अपनी तो अपके organ के कोई भी part लोग किसे बने है blood cell से यह नाखुन किसे बना है blood cell से यह skin किसे बनी है blood cell से बाल किसे बने blood cell से हड़ी किसे बनी है blood cell से तमाम शरीर के अंदर जितने भी औरगन पार्ट है सर से लेकर पैर के नाकुन तक सारे के सारे बलड सेल्स से बने हैं और बलड सेल्स का प्राइमरी खुराक है यानि प्राइमरी बलड सेल्स को जिन्दा रहने के लिए चाहिए ऑक्सिजन अगर किसी का 65 kg का वजन का बॉड़ी है तो अगले 60 दिन तक बगर खाने का जिन्दा रह सकता है बगर पानी का 15 दिन जिन्दा रह सकता है वर्स्ट केस में लेकिन अक्सिजन के बगर चंद सेकंड भी जीना मुश्किल है तो ये worldwide प्रूव हो चुका है magnetism magnetism के बगर 2000 से भी जादा books दुनिया में मौझूद है अर्बो खर्बो पेज की information इंटरनेट पे मौझूद है पूरे के पूरे PDF है मैंने इतना सारा data निकाला है इंटरनेट से कि अगर मैं आज पढ़ने शुरू करू बगर ना है तो ये बगर खाना खाए तो अगले 500-500 साल लग जाएगा ये magnetism को समझने के लिए लेकिन इसमें कोई समझने वाली बात नहीं है ये time-tested proven concept है magnet का conclusion एक ही है magnet improves your blood circulation and by default enhance your oxygen level और ये नैचरल मैंगनेट की बात करो magnet कई किसम के होते है लेकिन आम तोर पर मैं जो magnet की बात कर रहा हूँ आपको मैं नैचरल मैगनेट की बात कर रहा हूँ अभी तक आप लोग जो देखते आए वो artificially, electrically charged industrial grade का magnet है ये है नैचरल मैगनेट नैचरल नीडेम jestem तो ये हमारे शरिर को कभी भी हम नहीं करते है इसके कोई भी side effect नहीं है सीथ तीन लोगों ने इसको यूज नहीं करना है जो लेडी pregnant है उसको यूज नहीं करना है जो बंदे के चाती का अनल पेस maker नाम की electronic device है उसको यूज नहीं करना है और जिसके पास electronic insulin pump है उसने उसको यूज नहीं करना है क्योंकि magnet electronic चीज़ों को बंद करता है और electronic चीज़ है इस magnet से दूर रखना है क्योंकि यह बहुत powerful magnet है इतना छोटा magnet is equal to ordinary 100 kg magnet यह body के अंदर blood circulation improve करता है blood circulation improve करने से आपके शेरिर में oxygen की proportion बढ़ती है जैसे अपने नाक्से सासली left और right में दो हमारे lungs है यानि 600-600 ml के oxygen के cylinder है आप अपने नाक्से सासली लिकिन ओर lungs में ही मुझूद है oxygen आगे जिस रफतार से उसको बढ़ना चाहिए जिस speed से उसको पुरे body के अंदर top to bottom जाना चाहिए एक एक organ part के पास एक एक blood sense के पास उस oxygen को जाना चाहिए वो जानी पाता तो magnet क्या करता है हमारे iron के साथ attract होता हमारी पूरे शरीर के अंदर 4 gram iron होता है और वो iron का ही रोल होता है blood sense के अंदर oxygen को penitrate करना यानि blood cells के अंदर oxygen को transmit करने का काम हमारी शरीर का iron नाम का component करता है अगर iron नाम के component को अगर हमारी शरीर में से निकाल दिया जाए तो maximum 50 second से ज़्यादा भी धर्ती बें जिन्दा नहीं रह सकते तो सदियों से magnet iron के उपर impact करता है iron को influence करता है और magnet iron को influence करता है दोनों एक दूसरी के दोस्त है दोनों एक दूसरी को पर असर करते हैं दुनिया में दोनों ही एक दूसरी को पर असर करते है तो हो क्या रहा है आज हमारी तीन फिट का जो लोहा है हमारी पृत्वी की जो natural magnetic power जो आप उसको देख नहीं सकते उसको अपनी और खीषता है जिससे आपको जो 100% magnetic power खुदरत नहीं दी है वो लोहा अपनी पास खीषने के कारण हमें 25-30% 40% कम मातरा में वो पृत्वी की magnetic power मिलती है जिससे क्या होता हमारे हाट को पंपिंग करने के लिए जो पृत्वी की magnetic power चाहिए वो कम मातरा में मिलता है मैं आपको इतना ही बता दो हमारा हाट हमारे पूरे शरीर में दोई चीज़ सबसे इंपोर्टन है अगर वो है तो ही शरीर जिन्दा है पहला है हाट और दूसरा है ब्रेन यह दोनों सेंसिटियों डारेकली अर्थ-magnetic frequency के साथ connect है जब आप औरा फोटोग्राफी देखोगे तो उसमें clear हो जाएगा तो हमारा हाट पंपिंग करने के लिए पूत्वी के natural magnetic power लेता है वैसे हमारे शरीर के अंदर पचास लाग से भी ज्यादा होल से यानि पोर्स उसको हिंदी में बोलते ही human pores अब वहाँ पे जाके check कर सकते और वो सारे मतलब सर से लेकर पैर के तलवे तक सारे holes से हमारे और हमारा body surrounding में पूत्वी के magnetic power को हमेशा खिस्ता रहता है और हमारी जो पेट की नाभी है उस नाभी के जरीए पूरी शेरिल के अंदर उस magnetic frequency को पासान करता है और उस magnetic frequency को हमारा जो iron है एट्रैक्ट होके हम जो नाख से सास लेते हैं जो लंग्स में है उसको आपसाप करता है और हमारी blood cells के अंदर उसको transmit करता है दुनिया की हर एक बीमारी blood cells के तुरू ही पूरे शेरिल के अंदर फैलती है या उस particular उस organ part को damage करती है समझे लो किड्नी का कोई problem है यह है कि उस किड्नी के organ part को proper proportion में blood नहीं मिला जैनि वहांके blood cells को blood नहीं मिला cancer कहांपे develop होता है blood cells के अंदर दुनिया की हर चीज blood cells के अंदर develop होती यहां अभी corona ने इतना जबरदस पूरी दुनिया को फटका दिया corona कहांपर पैदा हुआ blood cells के अंदर अभी वो blood cells के अंदर पैदा इसलिए होता है क्योंकि हमारे blood cells को जितने proportion में natural oxygen चाहिए हो मिलता नहीं अब नहीं मिलने के कारण वो blood cells कमज़ोर पढ़ जाता है जब वो कमज़ोर पढ़ जाता है ना तो दोस्त को पहचान सकता है नो दुश्मन को पहचान सकता है तो उसके जरीए वो बीमारी आपके blood cells में enter होती है और पूरे शरीर में multiply होके फैलना शूरू हो जाती है तब जाके आप बीमार पढ़ जाते हो अलग-अलग टैप के आपको बीमार्या होती है तो हजार बात की एक बात blood cells को proper proportion में oxygen मिल गया तो दुश्मन को पहचान के उधर ही खतम कर देगा तो ज्यादा ये जितनी भी दुनिया भर में जो medical stores खुली है वो उनमें की दवाया हमारी deficiency है ही नहीं हमें हमारे शरूर को इसी पांच ही चीज़े चाहिए हवा, पानी, खुराग, सन्रेज, मैगनेटिक पावर चटवा कोंसा चीज़े मुझे बताओ करोडो साल से वही चाहिए था आगले करोडो साल भी body को जिन्दा रखने के लिए शरूर को जिन्दा रखने के लिए वही चीज़े चाहिए सब कुछ मिला पानी नहीं मिला जिन्दा रह सकते हो सब कुछ मिला हवा नहीं मिला जिन्दा रह सकते हो सब पुछ मिला, खाना नहीं मिला, जिन्दा रहे सकते हो, सब पुछ मिला, सन की रेजी नहीं मिल रही, जिन्दा रहे सकते हो, और हमारे शरीर को blood circulation करने के लिए पाचवी चीज़ जो चाहिए, पूर्थवी की magnetic power, पूर्थवी की magnetic power proper proportion में मिलेगा, तो हमारा blood circulation top to bottom, pool and push होता है, उस toxin को भी बहार निकालने में ये blood circulation system काम करता है, अपने अच्छे सा अच्छा diet लिए, अगर अपकी circulating system खराब है, तो each and your organ part तक, each and your blood cells तक वो जाएगा नहीं, आपका जो nutritious होता है, वो each and your organ part ब्लड cells तक जाएगा नहीं, दो धाल गंटे के पाट टॉलेट में flush हो जाएगा, तो आप जो भी diet लेते हो, वो आपको each and your organ part तक जाने के लिए वो काम करता है, जान, oxygenated blood को पूरे body के अंदर फैलाने का, वो काम करता है, तो इस particular magnetic concept के उपर, मैं अगले 24 घंटा, non-stop with evidence बात कर सकता हूँ, इतना मैंने इसके उपर research और study किया है, मैं लाखों लोगों को मिल चुका है, यही टेबल, यही च्छत, यहीं पर हम अलग-अलग लोगों के साथ consultancy करते हैं, magnetism natural है, negative कभी भी side effect नहीं करता है, तो हजार बात की एक बात, आपके शरीर में कोई भी problem अगर है, तो blood circulation, oxygen level की deficiency की वज़े से हो problem आपके शरीर में develop हुआ है, इसके उपर मैंने एक punchline बनाई है, 99.99% causes of the disease and disorder, only due to lack of blood circulation and oxygen, मतलब एक ही बात है, आपके शरीर में कोई भी अगर problem है, तो oxygen और blood circulation की deficiency के कारण ही हो problem आपके शरीर म बनाए, आप blood cells का primary खुरा के oxygen, उसको उसको oxygen दे तो आपकी body ठीक हो जाएगे, या धिरी धिरी ये कोई जादू की छडी नहीं कि आप magnet की influence में आगे तो दूसरी दिन भागना चालू करोगे, ये time लगता है, person to person differ करता है, और सो में 5 तका लोगों हो सकते result नहीं भी कि उसने body के already चिधरे उड़ा दिये, तो हमारा ये alternative natural therapy का ये product है, जिसमें आप आपकी doctor की treatment चालू रोखो, doctor की दवाईयार चालू रोखो, doctor ने दिया हुआ diet आप लेते रहो, आपकी exercise आप करते रहो, सब कुछ करते रहो, और इसको as a alternate, इस magnetic, जो हमारी products है, magnetic, biomagnetic product है, उस biomagnetic mattress पर सो जाओ, और जो हमारी bracelets और तमाम बहुत सारी products हमारी है, उसको आप यूज करो, अगर आपको आपके problem से बहार आना थे उसको alternate करके उसको use करना चालू करो, जब तक आप आपके body का blood circulation और oxygen level ठीक नहीं करोगे, आप ultra attack के disco करो, या दांडिया करो, कभी भी आपका problem नहीं जाएगा, मतलब नहीं जाएगा, शेरीर में oxygen बढ़ाओ, ओके, आप कोई भी critical हालत में जब patient hospital में जाता है, तो डॉक्टर क्या करता है, सबसे बहला उसके नाग को oxygen लगाता है, तो घुमा फिरा के बात oxygen की है, प्रान वाई की बात चल रही है यहाँ पर, तो magnet एक ही oxygen का connection क्या हो, समझाना चाहता हो, हमने नाक से लिया oxygen का लंक्स में गया, अब लंक्स में stored है, और जिस speed से उसको फैलना चाहिए फैलता है, तो magnet क्या करता है, हमारे body के iron नाम के component को attract करता है, और उसको भाग, उसको लेकर हो दोड़ना शुरू कर देता है, मान के चलो, यह iron ह आगे का, यह iron यह क्या करता है, पीछे, यह इस से magnet है, और यह पीछे iron को लेके भागना शुरू कर देता है, यह black color का आप iron समझो, तो इस ने क्या क्या हो, एक vacuum क्रियेट हो था, क्या क्रियेट हो एक vacuum, मान के चलो, यह पानी की बोटल है, और यह पानी मैंने पी लिया, तो इसमें क्या हो, अभी 70% पानी है, बाखी 30% क्या है, oxygen मतलब, science क्या कहता है, जहां पर empty space है, जहां पर खली जगा है, वहाँ पर within a nanosecond oxygen पोज जाता, अभी nanosecond मतलब, एक second का करोड़वा हिस्सा, तो अभी क्या हुआ, iron ने magnet को लेके आगे भागा, तो पीछे अरे lungs के अंदर जो stored oxygen है, वहाँ पर फोज जाता है, within a nanosecond, तो आपके body के अंदर oxygen का प्रमान बढ़ता है, हमारे शेरिके अंदर 72,000 blood vessels से उसकी लंबाई तकरीबन 1,00,000 km है, तो उस पूरी blood vessels के अंदर oxygen full हो जाता है, और blood cells को healthy रहने के लिए तो oxygen ही चाहिए, blood cells healthy, तो body healthy, blood cells unhealthy, तो body unhealthy, blood cells dead, तो body dead, तो एक ही बात common sense के बात समझो, अपने शरीर को बरबाद करके डॉक्टर के पाद जाने में कोई अकल मंदी नहीं, डॉक्टर का दुनिया के कोई भी डॉक्टर का रोल, आपकी body बरबाद होने के बाद ही शुरू होता है, जैसे कोई भी वकिल का र परिशानी में करना, समाज को परिशानी डालने से अच्छा है, आपको एक बात तो समझ में आ गई ना, कि blood cells को चाहिए oxygen, oxygen proper proportion में मिलेगा, वो healthy रहेगा, और आज के दिन में वो कभी भी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि आज हमारे 3 feet में लोहा है, और आगे आने वाले 15 साल मे और यह हजारों करोडों गुनाब बढ़ेगा, radiation बढ़ेगा, stress बढ़ेगा, environment में problem आएगा, chemical toxin बढ़ेगा, इसका सबका असर हमारे शेरिल के उपर बढ़ता है, blood circulatory system disturb हो जाती है, जिसके अकानर हम जो हवा के जरीए, पानी के जरीए, खाने के जरीए, जो chemical हमारे body में ज खड़ रहा है, तो उसको भार निकालने के लिए, यह magnetic product यूज़ करना ज्यादा है, यहाँ पर आपने को common sense यूज़ नहीं करना है, हाथ, जितना study करना, उतना study करो, लेकिन ज्यादा analysis करनी की ज़रूत ने, मैंने बोला, इसके ओपर करोड़ों पेज की डिटल से, ज्याद is a hypoxia, अभी आपको तो मालूमी जो भी science का बंदा है, हमारे शेरिर के each and every blood cells को oxygen transmit करने का काम, oxygen को carry करने का काम, oxygen को absorb करने का काम कोन करता है, iron, और मैं आपको blood cells का definition बता तो पूरी body blood cells से बनिये, blood cells के अंदर होता है, hemoglobin protein, hemoglobin protein के अंदर होता है, iron, और iron क्या करता है, oxygen को ख हीचेगा ना, तो यह oxygen बढ़ाने में magnet help करता है, तो इसको proper तरीके से आप study करो, समझो, आप इत्मना हैं से समझो, आरी कोई जादू की छड़ी भी नहीं है, कि 2-4 दिन में हो गया, किसी को एक घंटे में भी response मिलेगा, किसी को 10 दिन भी लगे, किसको 10 महिना में लगेगा, डिपेंट्स करता है, तो इस तरह से यह magnet काम करता है, हमारी e-biotorium जो company है, e-biotorium network private limited, यह कभी भी किसी हमारी जो magnetic product इसका कोई warranty, guarantee, claim कभी नहीं करती, लेकिन magnet तो within a fraction of second हमारे body पे influence करता है, मतलब करता है, और हमारा body भी magnet को respond करता है, तो depending कि आपका body कैसा respond करता है, दवा अच्छी है, doctor अच्छे, hospital अच्छे, फिर भी patient बसता नहीं, इसका मतलब doctor खराबे, hospital खराबे, दवा खराबे, ऐसा नहीं होता है, आपका body कितना respond करता है, उसके ओपर आपका body का recovery depend करता है, तो यह magnetic product use करो, क्योंकि आप जब सोते हो, तो आपका 95% repairing and maintenance वर नीन में होता है, इसलिए आप magnetic mattress पर सो जाओ, जब जब आप पानी पियोगे, कोशिश करो 90% magnetic पानी पीने की, हाथ में breast rate बांद के रोकोर, तमाम अलग-अलग products हमारे उसको use करो, क्योंकि हम कमाती किस के लिए, हम गाड़ी किस के लिए खरीते है, हमारे शरीर की खुशिय के लिए, हम घर कि बकिस्मत यह, इंसान अपने शरीर से पैसा कमाता है, फिर उसी शरीर को कमाने के लिए दुबारा पैसा लगा देता है, तो यह magnetic product को आप dip में जाके समझो, आज यह पूरी दुनिया की जरूत है, अगर पूरी दुनिया में 800 करोड लोग अगर है, तो 800 के 800 करोड लोगों को यह product की जरूत है, एक छोटा बच्चा भी उसको यूज करता है, एक बाण बेबी भी उसको कर सकता है, मागनेट कभी side effect ने करता है, और 125 साल का बुज़ूख भी इसको यूज कर सकता है, तो यह magnetic product लेना है, magnet improves your blood supply, bio magnet, not a magnet, bio magnet, कभी भी natural magnet, यह natural magnet यह कभी side effect ने करता है, यह आपके body के अंदर क्या कमिया खामिया है, और वही कमिया खामिया आगे जाके आपके शरी में multiple बिमारिया लेकर आता है, यह high BP, diabetes, यह क्या चीज है, यह आपको आज नहीं है, वो 5 साल पहले शुरूआ तब जाके आज indicate हुआ है, diabetes मिठा खाने सी नहीं होता है, diabetes आपके शरी insulin भी बनता है हमारे बड़े हैं, यह पर glucose बनता है, insulin का काम होता है glucose को neutralize करना, बैलन्स करना, insulin glucose को तभी balance करेगा, तभी neutralize करेगा, जब आपके शरी में dissolve oxygen बरपूर प्रमान में हो, proper proportion में हो, और यह जो biomagnet है, आपके शरी के अंदर dissolve oxygen का proportion बढ़ाने में help करता है, अगर यह dissolve oxygen का proportion बढ़ा, तो insulin क्या करेगा, उस glucose को जला देगा, या जो fatty acid बढ़ा है उसको जला देगा, fatty acid नहीं जला, तो आपका fat बढ़ता जाएगा, glucose अगर नहीं जला तो आपके शरींग में sugar बढ़ती जाएगी, तो इसमें करना का है oxygen को बढ़ाना है, अच्छा दुनिया की कि किसी भी medical store में, दुनिया के किसी भी medical store में oxygen बढ़ानी की कोई दवा नहीं रागले 200 साल आईगी भी नहीं, possibilities नहीं है, तो इसका एकी काम है, biomagnet की उस करो, यह काम अपना करता जाएगा, तो दुनिया की तमाम बीमारिया blood circulation distribution, आपके शरीर में अगर pain है, अगर मेरे हाथ मे pain है, तो उसका एकी कारण उस area में proper proportion बे blood circulation नहीं हो रहा है, आपके शरीर के अंदर कहीं भी pain है, तो वहाँ पर proper oxygenative blood नहीं जा रहा है, circulatory system खरब है, और उसके कारण वहाँ पर carbon dioxide की proportion ज़्यादा होती है, आपका body pain करना शुरू करता है, तो यह magnetic पानी पीओ, यह magnet की methods पे सो करो, फिर आपको अच्छा लगे, आपका मन बोले तो आप उसको लो, बाकी तो इसका ज्यादा analysis करने से paralysis होगा ज्यादा, दिमाग लगाने की जरूत नहीं, क्योंकि 16 साथ से हम दे रहे, रोज के लाखो products हम लोगों को दे रहे, तो यह product आज each and every person की जरूत है, आपको यू दुनिया की जरूत है, यह advanced, latest technology की magnet है, जिसको NASA के scientists भी use करते है, उनके space shuttle के अंदर, उनके कप्रों के अंदर, उनके जूतों के अंदर, तो यह advanced है, अभी तक लोगों को मालूम नहीं है, तो इस magnetism की use करो, और आखरी जाते जाते हम यह बता देता हूं, कि शरीर के अंदर स धीरी-दीरी करके reverse करने में help करेगा, magnet help करता ही करता है, हो सकता है, show में से 25 लोगों को नहीं भी करेगे, लेकिन magnetic product बहुत जबर्दत असर करता है, तभी तो हम 16 साल से एक ही जग में बैठके पूरी दुनिया को यह product manufacturing करके supply करने की ability रखते, तो biomagnetism के बारे में आज की दि प्रिद धन्ट, प्रिभी दिर के रखते ही करेगे झालों करेपे ही करेगे जो खशिके बहुत, कि बढ़र्दते है, थाएँ, थाएएँ, जन्यद दूम है कर्भी दूरी कर दूरी करने मेंや ही जग हिएर धर्श. प्रूँम है, तो wonderful दूश B Neo!?